Hello everyone, कैसे हैं आप सब। आज मैं बनाने जा रही हूँ aloo ke pakode. ये बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है, आप घर पे इजीली बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे एक कटोरी बेसन लिया है और थोड़ी सी अजवाइन और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और खाने का सोडा बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई। और अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी हम डालते हुए इसे मिक्स कर लेंगे। इसका हम एक पतला सा बैटर बना लेंगे। खाने का सोडा आप इसमें ज़रूर डालना। खाने का सोडा डालने से क्या होता है, ये थोड़े से फूले फूले बनेंगे और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। और यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मेरा बैटर थोड़ा सा गाढ़ा है तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा और पानी ऐड कर लूँगी। और बिल्कुल ऐसे ही बैटर आपको बनाना है जैसे मैंने यहाँ पे बनाया है। और इसे हम 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। मैंने यहाँ पे दो आलू लिया है और इसे पतला पतला कट कर लिया है। आप चाहें तो आलू को बिना छीले भी बना सकते हैं। जब तेल गरम हो जाएगा तब हम एक एक आलू को डिप करके तेल में डाल देंगे और आँच को एकदम मीडियम रखिएगा, नहीं तो अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और अगर आप इसे लो फ्लेम में बनाएंगे तो ये काफ़ी सारा तेल ऑब्ज़र्व कर लेगा, इसलिए आप इसे मीडियम फ्लेम में ही बनाना। और इसे डालते ही आप इसे मत चलाना। जब ये थोड़े से पक जाएंगे तब आप इसे पलट देना और ये जब क्रिस्पी हो जाएंगे तब हम इसे प्लेट में ले लेंगे। और ऐसे ही करके हम सारा पकौड़ा बना लेंगे। बहुत ही इजी है इसे बनाना, आप घर पे ज़रूर ट्राई करना। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक करें। Thank you for watching.